हेलो CS वालों, क्या हाल चाल? मैं CS नितेश कुमार जायसवाल। एक कहावत है, हाथ कंगन को आरसी क्या, पढ़े लिखे को फारसी क्या। अब मैं आपको दिखाता हूं एक गुड रिजल्ट का। गुड रिजल्ट नहीं देखना है, बेस्ट रिजल्ट। अच्छा, बेस्ट रिजल्ट भी नहीं देखना है, ऊपर से ऊपर रिजल्ट देखना है, बम्पर रिजल्ट देखना है, विस्फोटक रिजल्ट देखना है। तो ये रिजल्ट देखिए आपके सामने है, और ये पूरा का पूरा मैं सबूत लेके आया हूं। एक एक सबूत आपको दिखाऊंगा, क्योंकि लोग विश्वास ही नहीं कर पा रहे हैं कि इतना अच्छा रिजल्ट भी हो सकता है किसी कोचिंग इंस्टीट्यूट का। लोग विश्वास नहीं कर रहे हैं। आप इसी बात को समझो कि लोग विश्वास ही नहीं कर रहे, तो जाके मुझे ये वीडियो बनाना पड़ा, है ना। ऐसे बहुत सारे बच्चों ने मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर जो कल रिजल्ट आया तो एक ढोल वाला वीडियो देखा होगा। एक्चुअली रिजल्ट ही कुछ ऐसा है कि ढोल बजाने की जरूरत है और लोगों को पता करने की जरूरत है कि लाइन बाय लाइन पढ़ने से फायदा होता है। सिर्फ वो यूट्यूबर्स की तरह चार्ट पढ़ने से नहीं होगा, कोई डिक्टेट करा दे आप लिखते रहो उससे भी नहीं होगा। लाइन बाय लाइन पढ़िए, लिखिए, राइटिंग प्रैक्टिस कीजिए, ICSI का मॉड्यूल पढ़िए, रिजल्ट आता है। ग्रुप वन में रिजल्ट आपको भी मालूम है, वो CSWT का बच्चा जनवरी में पास होता है, जून में एग्जाम दे देता है। बहुत बच्चे उसमें पास हो भी जाते हैं, नहीं भी होते। अब ICSI का रिजल्ट एट परसेंट है उसमें, लेकिन ग्रुप टू के अंदर ओल्ड सिलेबस से जो एग्जीक्यूटिव के रिजल्ट्स हुए हैं वो अराउंड ट्वेंटी फाइव परसेंट है। Professional का रिजल्ट अराउंड थर्टी परसेंट है। तो इस बार तो ICSI ने भी विस्फोटक रिजल्ट दिया, और चूंकि we are the coaching only for CS nothing else, तो ICSI का रिजल्ट परसेंटेज का डायरेक्ट असर हम पर तो होना ही है। ICSI का रिजल्ट अच्छा हुआ, हमारा भी रिजल्ट अच्छा हुआ। बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही पहले बताइए। लेकिन बुरे पल में भी जब ICSI का रिजल्ट बहुत बुरा होता था तो भी हम उतने बुरे नहीं थे, because we are only for CS nothing else, है ना। चलिए आपको मैं रिजल्ट दिखाता हूं, आपका मन खुश हो जाएगा। और मैं आपको ये बताऊं, ये कल 25 तारीख को जब रिजल्ट आया शाम के 4 बजे का ये है स्टेटस, 4 से 5 बजे का स्टेटस है। उसके बाद भी कितने रिजल्ट्स आए, तो आप में से बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जो ये वीडियो देख रहे हैं जिनका रिजल्ट आया पर उन्होंने मुझे रिजल्ट भेजने में देरी कर दी। अब रिजल्ट, बहुत सारे रिजल्ट्स मेरे पास आए हैं, तो मैं फोन देख देख के भी रिजल्ट आपको बता दूंगा जितना मैं बता पाऊंगा। तो इसका मतलब आप समझ लो अराउंड ये सेवेंटी परसेंट रिपोर्ट है, थर्टी परसेंट और सक्सेसफुल रिपोर्ट अभी इसमें ऐड होना है। तो आप समझ जाइए कि रिजल्ट कितना बढ़िया है, इसलिए मैंने नाम दिया विस्फोटक रिजल्ट, मतलब रिजल्ट का तो विस्फोट हो गया। एक लिस्ट दिखा रहा हूं, ये जो पेज है ना, सब मिला के आठ से ज्यादा पेजेस हैं। सबसे पहले तो ये समझने की जरूरत है, ये देखिए यहाँ पे लिखा भी है आठ पेजेस, ये देख लो यहाँ पे लिखा हुआ ना आठ पेजेस, वन ऑफ एट, आठ पेजेस हैं। ऊपर से और पेजेस ऐड होंगे जैसे जैसे रिजल्ट्स आते जाएंगे। बताइए सात क्वालिफाइड companysecretary हुए हमारे यहाँ कल, है ना। सब सबके साथ इंटरव्यू करूंगा। आप लोग बस इस चैनल को सब्सक्राइब किए रहो, हमारे जितने भी चैनल हैं सबको सब्सक्राइब कीजिए, इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए, आपको सारी की सारी डिटेल्स मिलेंगी। फिर वही है ना, हाथ कंगन को आरसी क्या, पढ़े लिखे को फारसी क्या। तो मेरा मानना है कि जब कहते हैं ना, आप देखेंगे क्लियर एकदम सामने सामने देखेंगे तो आपको कॉन्फिडेंस आएगा। रोल नंबर के साथ है, नाम भी है, बहुत सारे लोग तो आपके दोस्त होंगे इसमें से, ठीक है। प्लीज़ मेहनत को कहते हैं ना, मेहनत को सलाम है, वीडियो को लाइक है, वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा। बहुत सारे आपके दोस्त ऐसे जरूर होंगे जो इधर उधर यूट्यूबर्स में फंसे हुए होंगे और हो सकता है कि मामला खराब हो रहा होगा। लाइन बाय लाइन से अच्छा कुछ नहीं है, याद रखिएगा आप। मतलब मैंने देखा, अब मैं आपको बताता हूं, अभी मैं आठ, आठ पेजेस का दिखाऊंगा। आप, आप एक चीज जरा सोचिए, कहते हैं सोचने वाली बात है, प्लीज सोचिए सोचिए सोचिए। आपने देखा होगा बहुत सारे कोचिंग इंस्टीट्यूट्स हैं, सब अपना अपना रिजल्ट डाल रहे हैं, सारे टीचर्स अच्छे होते हैं, सब कोचिंग वाले अच्छे होते हैं, कहीं कोई बुराई नहीं है। लेकिन आपने देखा होगा कि एक थोड़ा आयरोनिकल है कि किसी किसी कोचिंग के अगर आप सोशल मीडिया चैनल्स पे देखेंगे तो वो सिर्फ रैंक दिखा रहे हैं, मतलब उनके यहाँ से उतने ही बच्चे पास हुए और जो पास हुए वो सिर्फ रैंक होल्डर ही बने। आप जरा सोचिए, इस बात को जरा सोचिए कि ये सोचने वाली बात है कि मालूम चला रिजल्ट आया, rank one, rank two, rank three, rank four, rank five, rank six, rank seven, rank eight, rank nine, rank ten, बहुत सारे रैंक, लेकिन पास भी उतना ही बच्चा हुआ, उसके बाद का कोई रिजल्ट का लिस्ट नहीं है। अगर आप रिजल्ट गिन लेंगे ना तो शायद गिन के बीस रिजल्ट भी ना हो, लेकिन बीस में से दस रैंक है, मतलब वहां से जो बच्चा पास हो रहा है सीधा रैंक होल्डर ही बन रहा है, और नहीं तो फेल ही हो रहा है। यही मतलब है कि नहीं मतलब है, पहले बताइए, थोड़ा अजीब नहीं लगता आपको ये? अब देखिए मेरे यहाँ बच्चा पास हमेशा, आप हमेशा हमारा टेलीग्राम चैनल देखना, यूट्यूब पर कम्युनिटी, यूट्यूब ने तो मतलब चौबीस घंटे का एक बैन लगा रखा है कि अब हम उसके ऊपर रिजल्ट नहीं डाल सकते हैं। मतलब होता है ना जब बहुत ज्यादा एक्टिविटी होने लगता है तो उनका आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस रोक देता है। आप मेरा व्हाट्सएप स्टेटस देखिए, आधा स्टेटस तो पहुंचा ही नहीं, रुक गया। तो आप समझिए बच्चे हम ज्यादा पास करवा लेते हैं, ये सब जानता है, बच्चे सबसे ज्यादा हमारे यहां से पास होते हैं। आप देखिए, अब देखिए पास होते हैं तो बोलूंगा ना, इसमें कौन सी बड़ी बात, कुछ लोग बोलेंगे अपना बड़ा ही मारे जा रहे हैं, तो काम भी तो ऐसा है भाई, तो नहीं बोलूंगा। जिनके यहाँ कुछ नहीं हुआ वो भी यहाँ पर ढोल बजा रहे हैं, डांस कर रहे हैं, कम से कम हमारे यहाँ तो हुआ है भाई, तो हम क्यों नहीं बोलेंगे। तो प्लीज अपने दोस्तों में ये बात फैलाइएगा और कम से कम आपको कॉन्फिडेंस आएगा कि आप अच्छे जगह पढ़ रहे हैं। क्लियर है कि नहीं क्लियर? अब देखिए यहां पर देखेंगे, ये देखिए आपको रिजल्ट्स इस, अच्छा एक बात और, इसमें सिर्फ उन बच्चों का नाम हमने लिखा है जिन बच्चों के कितने मार्क्स हैं, फिफ्टी से ज्यादा मार्क्स हैं, फिफ्टी से ज्यादा मार्क्स हैं, सिर्फ उन्हीं का नाम हमने लिखा है इसमें। फिफ्टी से ऊपर मार्क्स हैं तब, मतलब फिफ्टी से कम वाला जो मार्क्स है उनको नहीं लिया। अब बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं फिफ्टी से कम मार्क्स है, किसी में ऐसे है, किसी में ऐसे है, फिर भी वो पास होते हैं, है ना। लेकिन ये कि फिफ्टी, फिफ्टी से ज़्यादा मार्क्स जो आया उन्हीं को हमने इस लिस्ट पे लिया है। चलिए जी, अब मैं आपको बताता हूँ एग्जैक्टली नाम देखते जाइए। अब देखिए बहुत सारे बच्चे अपना नाम खोज रहे होंगे इसमें। ये देखिए सिक्योरिटी लॉ जो सी एम एस एल है, जो आपका कौन सा सब्जेक्ट है exactly C M S L group two के अंदर है, वो देखिए सिक्सटी सिक्स मार्क्स।
अब देखिए एक बात, किसी एक सब्जेक्ट में 90 आ जाए, 80 आ जाए, बाकी में आप फेल कर जाएं तो भी बेकार है ना। मेरे बच्चे लेकिन 60 60 60 60 एवरेज में लेकिन पास तो हो रहे हैं। मैं सबसे ज़्यादा बच्चों को पास तो करा ले रहा हूँ। आपको ये बात समझने की जरूरत है। बहुत सारे लोग क्या करेंगे, किसी एक सब्जेक्ट के ऊपर कंसंट्रेट करवा लेंगे आपसे, बाकी सब्जेक्ट में आप फेल कर जाओगे। इससे अच्छा है हम देखो, हमें मेरा ऑब्जेक्टिव है बच्चों को CS बनाना, तो सारे सब्जेक्ट में पास होना पड़ेगा ना। आइए उसके बाद देखिए यहाँ पे टैक्स में 65 है, F M S M 65 है, ओल्ड सिलेबस का ज़्यादा अच्छा रिजल्ट हुआ है। S B I L 65, फिर से एस बी I L में 65 है, जे आई जी एल के अंदर 63, जे आई जी एल के अंदर 63, 62, E C I P L के अंदर 62, सी एम ए के अंदर 62। अब देखिए सी एम ए के अंदर भी 62 मार्क्स आ रहा है ना। एस बी ई सी में 62 मार्क्स, ई सी I P L में 62, जे आई जी एल में 62, टैक्स में 61, जे आई जी एल में 61, एस बी I L में 61, सी एम ए में 60, कंपनी लॉ के अंदर 60, एस एल सी एम में फिर से सिक्योरिटी लॉ है 60, एफ एस एम 60। अब देखिए अभी ऐसे ऐसे अभी तो 8 शीट है और उसके बाद अभी और बहुत सारे रिजल्ट ऐसे हैं जो रिजल्ट्स अभी तक हमारे पास आए हैं पर इस पर चढ़ नहीं पाया। लीजा 60 मार्क्स लाई है एफ एम, एफ एस एम में, फिर 60 मार्क्स है, टैक्स में 60 है, कंपनी लॉ में 60 है, ई बी सी एल में 60 है, एफ एस एम में 60 है, सी एल पी में 60 है, टैक्स में 59, फिर टैक्स में 59, एफ एस एम में 59, जे आई जी एल में 59, सी एल पी के अंदर 59, टैक्स में 59। अब देखिए ये सारे के सारे बच्चों का नाम भी मैं अभी लूंगा। फिर देखिए कंपनी लॉ में 59, एस बी I L में 59, एस एल सी एम, सबका रोल नंबर भी है यहाँ पे। एस बी I L में 59, सी एम एस एल में 59, एस एल सी एम में 59। अब इतना रिजल्ट होने के बावजूद भी कुछ लोग जल जाएंगे, और जल जाएंगे तो गलत कमेंट मारेंगे। हैं अभी अभी इसमें भी मतलब इतना अच्छा रिजल्ट हुआ, मतलब मैं जान भी दे दूंगा, खून भी बहा दूंगा, तो भी कुछ लोग बोलेंगे नहीं खून ना थोड़ा कम लाल है, है ना। तो बोलने वाले लोग, गलतियां ढूंढने वाले लोग हजार हैं, लेकिन अच्छाई देखने वाले लोग कहते हैं ना, beautiness eye lies in the eyes of beholder. अगर आप, आप अंदर से अच्छे हैं तो आपको सिर्फ अच्छाई नजर आती है दुनिया में, है ना। बस इंपॉर्टेंट है कि बच्चों को समझना पड़ेगा। मैं ये नहीं बोलता हूं दुनिया में कोई टीचर खराब है या कोई कोचिंग खराब है, कहीं से ये मतलब नहीं है। बस मैं ये चाहता हूं बच्चों को लाइन बाय लाइन पढ़ाया जाए, बच्चों को लाइन बाय लाइन पढ़ाया जाए। सिर्फ चार्ट के थ्रू शॉर्टकट मारते हैं, रिवीजन marathon का हल्ला मचाते हैं, लेकिन मालूम चला लाइन बाय लाइन पढ़ाते हैं, बुक कहीं और और टीचर का चार्ट कहीं और। आप बताओ ये होता है कि नहीं होता है, पहले बताइए आप, है ना। आप मेरी बात को ध्यान से सुनिएगा, डिटेल में पढ़ाई करेंगे, लाइन बाय लाइन पढ़ाएंगे, आप पास करेंगे। लाइन बाय लाइन पढ़ना और राइटिंग प्रैक्टिस करना और मॉड्यूल पढ़ना, ये कुछ मंत्र हैं जो मेरा मानना हर टीचर को अपने बच्चों से करवाना चाहिए।
समय समय पर टेस्ट लेते रहना चाहिए। आपको मालूम अपने इंस्टीट्यूट में एनकेजीएन परफॉर्मेंस कार्ड है, 16 टेस्ट एक बैच में और 16 रिवीजन marathon कराते हैं हम। उसके बाद एनकेजे राइटिंग प्रैक्टिस भी कराते हैं, मेहनत लगता है, लाइन बाय लाइन पढ़ाते हैं, वर्ड बाय वर्ड पढ़ाते हैं, मेहनत लगता है। चार्ट बनाओ, फिर लाइन बाय लाइन मैच भी कराओ, है ना, बहुत टाइम लगता है। अब टाइम लगता है लेकिन देखिए रिजल्ट भी आता है। आप समझिए, देखिए भाई मैं कोई यूट्यूबर तो हूँ नहीं, मेरे पास यूट्यूब में कोई डेढ़ दो लाख पाँच लाख सब्सक्राइबर्स नहीं है। मुझे मालूम है मेरी अच्छाई भी ज़्यादा फैल नहीं पाएगी, लोगों की बुराई भी ज़्यादा फैल जाती। लेकिन अगर आप मेरे वेल विशर हैं तो प्लीज़ इस बात को फैलाइएगा। थोड़ा मेहनत लगा है, मेहनत से रिजल्ट है, इन बच्चों का मेहनत है, है ना। अब देखिए मैं आपको दिखाता हूँ और रिजल्ट। अभी मैं बच्चों का नाम भी एक बार दिखाऊंगा, आप नाम देख भी पा रहे होंगे। सब्जेक्ट वाइज हमने लिया है। उसके बाद देखिए यहाँ पे कंपनी लॉ 58, टैक्स 58, एफएसएम 57, है ना, SBIL 57, SLCM 57, ECIPL 57, FSM 57, tax 57, FSM 57, SBIL 57, SBIL 57, drafting CS professional drafting 57, है ना, SBIL 56, SBIL 56, FSM 56, 56, SBIL 56, SL, SLCM 56, JIGL 56, SBIL 55। आप गिनेंगे तो हमारा सबसे ज्यादा रिजल्ट, और ये तो लिस्ट ऑफ 50 प्लस मार्क्स वाले हैं। SBIL 55, CMSL 55, EBCL 55, CMSL 55, FSM 55, tax 55, ECIPL 55, FSM 55, RCD, RCDNCR professional का है 55, SBIL 54, CL 54, JIGL 54, JIGL 54, CMA 54, SLCM 54, SLCM 54, CLP 54, SLCM 54, company law 54। ऐसे अगर आप देखेंगे तो मैं बोलता चला जाऊंगा, मेरा तो मुंह भी दर्द कर जाएगा बोलते बोलते। आप देखिए इसमें कितने सारे रिजल्ट्स हैं यहाँ पे, बताइए। और ये, ये पहली बार नहीं है, ये हर बार इतने रिजल्ट्स होते हैं। सब मिला के 8 पेजेस हैं, सब मिला के ये 8 पेजेस हैं। आप देखिए ये पूरा रिजल्ट है, और ये रिजल्ट कल शाम 4-5 बजे का ही है। उसके बाद भी बहुत सारे रिजल्ट्स हुए, बहुत बच्चे के 60, 60 से भी ज़्यादा मार्क्स होंगे, सब कुछ होगा। बहुत सारा मार्क्स तो अभी इसमें एग्जैक्टली कवर अप नहीं हुआ है। अब आपको मैं कुछ बच्चों का नाम दिखाता हूं जिन्होंने अच्छे मार्क्स लाए। जो रिजल्ट हमें भेजा गया बच्चों की तरफ से, उसी को बेस बना के हमने एग्जैक्टली ये पूरा का पूरा किया है। अब आपको मैं दिखाता हूं एग्जैक्टली। अतुल मिश्रा, आप देखिए सीएमएसएल में 66 मार्क्स, इसका पहले भी कुछ सब्जेक्ट एग्जेम्प्टेड रहा है। उसके बाद राधेश्याम टैक्स, पूजा सिंह एफएसएम में 65, गीतांजलि एसबीआईएल में 65 है। फिर से गीतांजलि, फिर से, अच्छा इसका लगता है दो बार नाम आ गया यहाँ पे। उसके बाद राधेश्याम जेआईजीएल के अंदर है।
आ, सना अफरीन, ये भी एग्जैक्टली जे आई जी एल के अंदर 62 मार्क्स लाई है सना अफरीन। प्रीति ई सी आई पी एल के अंदर 62 मार्क्स लाई है। पूजा सिंह सी एम ए के अंदर 62 मार्क्स लाई है। दिशा एस बी सी के अंदर 62 मार्क्स लाई है। अतुल मिश्रा फिर से ई सी आई पी एल के अंदर 62 मार्क्स है। अर्चिसा सिंघल जे आई जी एल के अंदर 62 मार्क्स है। अर्चिसा सिंघल अभी ग्रुप टू पर भी रही है हमारे यहाँ। शिखर गुप्ता टैक्स में 61 मार्क्स है। पूजा का जे आई जी एल में 61 मार्क्स है। नंदनी का एस बी I L में 61 मार्क्स है। सूर्य प्रताप का सी एम ए में 60 मार्क्स है। सिमरन गर्ग का कंपनी लॉ में 60 मार्क्स है। रिधिमा का एस एल सी एम में 60 मार्क्स है। निशिका कुमारी का एफ एस एम में 60 मार्क्स है। आप देखिए कितने अच्छे अच्छे रिजल्ट्स हैं और बच्चा रिजल्ट लेके आ रहा है। और यहाँ तो मैं देख रहा हूँ बस पाँच छः रैंक दिखा देना है। अब रैंक कैसा आ रहा है उस पर भी बहुत सारी बातें आती हैं। अभी ट्वेल्थ फेल फिल्म आपने देखी होगी, बहुत बार रैंक होल्डर के साथ भी क्या होता है, है ना। अभी एक ही रैंक होल्डर दस दस कोचिंग में दस दस जगह नाम दिखता है उसका। लेकिन ये तो वो स्टूडेंट हैं जो पास हुए हैं, है ना। इंपॉर्टेंट है पास होना। मैंने मैंने ज़्यादा बच्चों को पास, ज़्यादा, बहुत ज़्यादा बच्चों को पास कराया मैंने औरों के मुकाबले। औरों के रिजल्ट अगर देखेंगे सोशल मीडिया के वॉल पे तो बस रैंक्स हैं, चार पाँच छः सात रैंक दिखा दिया, उसके बाद रिजल्ट ही नहीं है। और आप यहाँ देखिए कितना रिजल्ट है। लेकिन अभी देखिएगा बड़े बड़े स्कीम्स आए होंगे, बड़े बड़े ऑफर आए होंगे, सब कुछ आया हुआ होगा, और अभी भी बच्चे फंसेंगे, क्योंकि मैं यूट्यूबर नहीं हूँ ना, दिक्कत ये है मैं फेस टू फेस वाला टीचर हूँ, तो फेस टू फेस वाला टीचर कितना ही कर पाएगा। लेकिन यहाँ ऑनलाइन में तो कुछ भी हो रहा है। आइए उसके बाद लीजा को देखिए, एफ एस एम में सिक्सटी मार्क्स है। आ, करण को एफ एस एम में सिक्सटी मार्क्स है। दिशा को टैक्स में सिक्सटी मार्क्स है। आयुष को कंपनी लॉ में सिक्सटी मार्क्स है। आरजू गुप्ता को ई बी सी एल में सिक्सटी मार्क्स है। फिर से आरजू गुप्ता को एफ एस एम में सिक्सटी मार्क्स है। Archisa Singhal company law and practice में सिक्सटी मार्क्स है। वंशिका को फिफ्टी नाइन मार्क्स है। स्वाति कुमारी को फिफ्टी नाइन मार्क्स है टैक्स में। सूर्य प्रताप को एफ एस एम में फिफ्टी नाइन मार्क्स है। सौरभ को जे आई जी एल में फिफ्टी नाइन मार्क्स है। सना अफरीन को फिर सी एल पी के अंदर फिफ्टी नाइन मार्क्स है। रिधिमा को टैक्स में फिफ्टी नाइन मार्क्स है। उसके बाद कंपनी लॉ में फिफ्टी नाइन मार्क्स है। निवेदिता एस बी I L में फिफ्टी नाइन मार्क्स है। माही को फिफ्टी नाइन मार्क्स है सिक्योरिटी लॉ में। उसके बाद आपका आयुष, जो आयुष है एस बी I L में फिफ्टी नाइन मार्क्स है। आयुष सी एम एस एल में फिफ्टी नाइन मार्क्स है। आरजू गुप्ता को सिक्योरिटी लॉ में फिफ्टी नाइन मार्क्स है। उसके बाद आप देखेंगे एग्जैक्टली मधुर को सी एम ए में फिफ्टी एट मार्क्स है। तो इस तरीके के बहुत सारे रिजल्ट्स, कुछ रिजल्ट्स मैं अभी अपना फ़ोन देखता हूँ, देखिएगा फ़ोन में भी बहुत सारे रिजल्ट्स। अभी मैं फ़ोन देख रहा था, एक दो बच्चा तो अब मुझे रिजल्ट भेजा है, बच्चे रिजल्ट भेजने में भी देरी कर देते हैं। बाकी जो बच्चे Professional में आ चुके हैं, मैंने Professional गाइडेंस क्लास इसी चैनल पे और CS Professional के चैनल पे भी मैंने वीडियो बना के Professional का गाइडेंस दे दिया है, उस गाइडेंस को देख लीजिएगा आप, ठीक है। चलिए अभी मैं देखता हूँ, अभी कुछ बच्चों का मेरे पास आया है।
एक तो इतने सारे बच्चों ने मैसेजेस भेजे हैं। रिंकू नाम का स्टूडेंट है और इसका दोनों ग्रुप निकल गया। अब देखिए दोनों ग्रुप निकल गया है और इसके भी अच्छे मार्क्स हैं, दोनों ग्रुप एक बार में पास कर गया। रिंकू रोल नंबर 506816। अब इस रिजल्ट को मैं भेजता हूँ ग्रुप में। आ, ये बच्चा का भी अब हम रिजल्ट बना के डालेंगे, पर हमारा तो सारा सोशल मीडिया चैनल ही एग्जैक्टली रुका हुआ है, कहीं कुछ भी हम पोस्ट ही नहीं कर सकते अभी, ये हालत है। और भी बहुत सारे बच्चों का रिजल्ट है, अभी दिखाता हूँ आपको, फिर बाद में रिजल्ट आया है। फिर नंदिनी अग्रवाल, नंदिनी अग्रवाल का भी दोनों ग्रुप पास है, दोनों ग्रुप पास है नंदिनी अग्रवाल का, दोनों इस, सीधा CS Professional में आ गई ये भी। उसके बाद, उसके बाद अनुभव तिवारी का एक ग्रुप पास है, अनुभव तिवारी का भी एक ग्रुप पास है। तो इस बार बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनका रिजल्ट अभी आ ही रहा है। अगर आप में से सारे के सारे बच्चे जिनका नाम इस लिस्ट पे नहीं चढ़ पाया, बुरा मत मानिएगा, अगर आप कल शाम चार पाँच बजे तक बता देते तो आपका भी नाम इस पर चढ़ जाता। तो कल शाम चार पाँच बजे का है ये, ये लिस्ट बना और ये लिस्ट बन के फिर है। बाकी किसी भी बच्चे को ये लिस्ट चाहिए तो आप हमारे हेड ऑफिस पर आ सकते हैं, आपको ये सारा लिस्ट मिल सकता है। बाकी ये लिस्ट तो यहाँ पर है ही, है ना। तो चलिए सबसे पहले कॉन्ग्रेचुलेशन उन बच्चों को जिन्होंने इतना अच्छा रिजल्ट किया, हमारे इंस्टीट्यूट का नाम रोशन किया। बाकी ऐसे बच्चे जो रह गए हैं किसी वजह से, अब देखो मैं ये तो नहीं बोलूँगा हंड्रेड परसेंट रिजल्ट हुआ सारे बच्चे पास हो गए, लेकिन कुछ बच्चे अगर रह गए होंगे तो प्लीज़ आप लोग आइए, रिविजन क्लास में आइए, हमारे यहाँ आइए। अब इस बार तो मैं रिविजन marathon, सोलह रिविजन marathon है, सोलह टेस्ट है, ये सब हो रहा है। आ, उसके बाद राइटिंग प्रैक्टिस भी हो रहा है। अगर आपको मालूम हो तो NKJ राइटिंग प्रैक्टिस सेशन जो हम क्लास में करवाते हैं, NKJ daily writing practice session, उसका वीडियो भी अब सैटरडे संडे को यूट्यूब पे भी आने वाला है। जैसे किसी बच्चे का अगर रह गया है तो कम से कम वो राइटिंग प्रैक्टिस कम से कम यूट्यूब पे भी हमारे साथ कर सकता है। तो सारे के सारे बच्चों का भला चाह रहे हैं, सबका भला हो, हम यही चाहते हैं। देखो because we are only for CS nothing else. चौबीस घंटा सिर्फ कोई चोरी छिपे कोई सीए का क्लास नहीं चला रहा हूँ मैं, we are only for CS nothing else. तो प्लीज़ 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 देखिए सच्चाई पर चलिए। सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि आप आ, लाइन बाय लाइन पढ़िए, ICSI का मॉड्यूल पढ़िए, राइटिंग प्रैक्टिस कीजिए, आप पास करेंगे, है कि नहीं। बस सीधा सा मंत्र है और इधर उधर कहीं उधर उधर जाने की जरूरत ही नहीं है। क्लियर है। बाकी सारे टीचर्स दुनिया के अच्छे होते हैं, सारे कोचिंग वाले अच्छे हैं, बस सबसे एक ही रिक्वेस्ट है, प्लीज़ लाइन बाय लाइन पढ़ाइए। आप बुक दे के छोड़ देते हैं, जाओ घर पे रखो बुक, खुद से पढ़ो, और यहाँ चार्ट बनवा बनवा के शॉर्टकट में निकाल देते हो, तो इसमें तो कहीं ना कहीं बच्चों का बुरा ही होने वाला है।
आप इस बात को समझिए, शॉर्टकट से काम नहीं चलेगा, line by line, word by word पढ़ना पड़ेगा। अगर आपने हज़ार पेज की बुक दी तो हज़ारों पेज पर हर लाइन पर बच्चों का टिक लगा हुआ होना चाहिए, तभी बच्चा कॉन्फिडेंस में होगा, तभी जाके बच्चा एग्जैक्टली एग्जाम में लिख पाएगा। आप एरो मार मार के मार मार के चार्ट बनवा के आप एक पूरा का पूरा बुक भरवा, मतलब एक रजिस्टर भरवा देते हो और उसी को आपको लगता है आपका अचीवमेंट हो गया कि बच्चों ने देखो पूरा चार्ट भरा हुआ है एक रजिस्टर में, पर वो चार्ट एग्जाम में नहीं लिखा जा सकता है। एग्जाम में आपको वो लिखना है जो ICSI मॉड्यूल का लैंग्वेज है या आपका खुद का लैंग्वेज है। लैंग्वेज चाहिए, एरो नहीं चाहिए, छोटे छोटे एरो नहीं चाहिए। ये बात समझना पड़ेगा लोगों को। तो जितना टाइम आप डिक्टेट कराने में लगाते हो क्लास में, बच्चा डिक्टेट कराते हो, बच्चा लिख रहा है, रजिस्टर पे लिख रहा है, उतने देर में अगर वही चीज़ आप बुक में छाप के दे दोगे, उसका इंटरप्रिटेशन करा दोगे, लाइन बाय लाइन टिक मरवा दोगे, तो मेरा मानना है कि बच्चा उस लाइन से फैमिलियर हो जाएगा। अगले बार उस लाइन को जब वो याद करेगा तो वो लाइन पहले एक बार उसका देखा हुआ होगा, अब वही लाइन को जब एग्जाम में लिखेगा तो पास हो जाएगा। तो मैंने देखा है कि बहुत सारे लोग हैं स्क्रीन पे बुक दिखता ही नहीं है उनका, बुक मतलब हाथी के दांत दिखाने के कुछ और, खाने के कुछ और। और मुझे सबसे ज्यादा दिक्कत इसी बात से है, सबसे ज्यादा दिक्कत मुझे इसी बात से है कि आप बुक क्या मतलब, बुक का क्या मतलब है, फिर आप बुक देते हैं फिर बुक का क्या मतलब है जब बुक से पढ़ाते ही नहीं है तो। तो प्लीज लाइन बाय लाइन पढ़िए, ICSI मॉड्यूल पढ़िए, राइटिंग प्रैक्टिस करते रहिए, आप पास हो जाएंगे। सारे टीचर्स अच्छे होते हैं, सारे कोचिंग वाले अच्छे हैं, बस एक लाइन बाय लाइन का मेरा रिक्वेस्ट है, मेरा मानना वो सबको मानना चाहिए। ठीक है जी, चलिए तो इस सेशन में यहीं तक, फिर मिलूंगा अगले सेशन में, और जब तक मैं ना मिलूं दुआ में याद रखिएगा, खुश रहें आप, खुश रहें आपका परिवार। Thank you. Video को लाइक जरूर कीजिएगा।